छत्तीसगढ़ से आस्था स्पेशल ट्रेन चलने के बाद अब Ayodhya को सड़क मार्ग से भी जोड़ने की तैयारी शुरू हो गई है। इसे लेकर राज्य सरकार ने केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्रालय को नए नेशनल हाईवे के लिए प्रस्ताव दिया है। इसके साथ ही केंद्रीय सड़क निधि के अंतर्गत तेरह करोड़ के तेरह कार्यों के प्रस्ताव मंत्रालय को भेजे गए हैं। दरअसल मुख्यमंत्री विष्णुदेव Sai बुधवार से दिल्ली दौरे पर हैं। उन्होंने गुरुवार को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से उनके निवास पर मुलाकात की। इस दौरान राज्य में चल रही सड़क परियोजनाओं, आदिवासी क्षेत्रों और Ayodhya तक सीधी कनेक्टिविटी बढ़ाने पर विस्तार से चर्चा हुई। बैठक में मुख्यमंत्री विष्णुदेव Sai ने राज्य के सामाजिक आर्थिक उन्नति और सुदूर आदिवासी क्षेत्रों को मुख्य मार्गों से जोड़ने के लिए नए राष्ट्रीय राजमार्ग का प्रस्ताव रखा। इसके साथ ही कुछ मार्गों को नेशनल हाईवे का दर्जा दिए जाने और नए हाईवे बनाने पर भी बात की गई, जिससे प्रदेश की कनेक्टिविटी अन्य जगहों से मजबूत हो सके। सबसे पहले रायगढ़, धर्मजयगढ़, मैनपाट, अंबिकापुर, उत्तर प्रदेश मार्ग ये बॉर्डर कुल दो सौ बयासी किलोमीटर तक का है। इसे राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित करने की मांग की गई। ये मार्ग प्रदेश के चार जिलों से होकर गुजरता है और Ayodhya से छत्तीसगढ़ राज्य को जोड़ने वाला मुख्य मार्ग है। तो वहीं बात करें कवर्धा, राजनांदगांव, भानुप्रतापपुर, अंतागढ़, नारायणपुर, गीदम, दंतेवाड़ा, सुकमा मार्ग, इसे भी राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित करने का आग्रह किया गया है। ये कुल चार सौ बयासी किलोमीटर लंबा राज्य के कुल छह नेशनल हाईवे और पांच जिला मुख्यालय को जोड़ने वाला एक महत्वपूर्ण मार्ग है। ये सड़क बनने से बस्तर का नक्सल प्रभावित क्षेत्र मुख्य मार्ग से जुड़ेगा और नक्सल गतिविधियों में कमी आएगी। चलिए देख लेते हैं कि इन मार्गों के अलावा और कौन से सड़क मार्ग पर प्रस्ताव दिए गए हैं। सबसे पहले बात करें रतनपुर, लोरमी, मुंगेली, नांदघाट, भाटापारा, बलौदाबाजार मार्ग, केवची, पेंड्रा रोड, पसान, कटघोरा मार्ग, मुंगेली, नवागढ़, बेमेतरा, धमधा, दुर्ग, झलमला मार्ग। इसके साथ ही राजनांदगांव, मोहला मानपुर मार्ग, पंडरिया, गाड़ासरई मार्ग को नेशनल हाईवे घोषित करे जाने की मांग की गई है। Raipur शहर से तीन राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं। एन एच वन थर्टी बी से तिरपन को जोड़ने वाले मार्ग नेशनल हाईवे घोषित हो। ये मार्ग नेशनल हाईवे घोषित होने से Raipur शहर का रिंग रोड पूर्ण रूप से राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित हो जाएगा। राष्ट्रीय राजमार्ग 130 में कटघोरा से अंबिकापुर तक फोर लेन चौड़ीकरण करने और एन एच फिफ्टी थ्री पर टाटीबंध से तेलीबांधा तक सुरक्षित यातायात के लिए सरोना चौक, उद्योग भवन और तेलीबांधा चौक पर ग्रेड सेपरेटर किया जाए। नेशनल हाईवे की वार्षिक योजना 2024 से 25 में एन एच थर्टी धमतरी से जगदलपुर, एन एच वन थर्टी बी में Raipur बलौदाबाजार सारंगढ़ मार्ग फोर लेन किया जाए और इसके साथ ही Raipur दुर्ग एन एच फिफ्टी थ्री के दो जंक्शन सिरसा गेट और खुर्सीपार जंक्शन पर ग्रेड सेपरेटर निर्माण के स्वीकृति दी जाए। सीएम Sai ने बताया कि राज्य में सड़क परिवहन को और ज्यादा सुलभ और सुविधाजनक बनाने के लिए नई राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का प्रस्ताव रखा है।
इस पर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने विभागीय अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। उन्होंने बताया कि Raipur में नवंबर में इंडियन रोड कांग्रेस का तिरासीवां वार्षिक अधिवेशन होने वाला है। इसमें शामिल होने के लिए केंद्रीय मंत्री को आमंत्रण भी दिया गया है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो सीएम Sai ने नितिन गडकरी से मुलाकात की और नए नेशनल हाईवे बनाने की मांग की है, जिससे कि छत्तीसगढ़ और Ayodhya सड़क मार्ग से जुड़ सके। इस वीडियो में बस इतना ही। छत्तीसगढ़ की तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ।